नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे दशा यानि की स्थिती का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है? दशा का इंग्लिश मीनिंग होता है, condition, state और situation. इसे example से समझते हैं, example, at present the economic condition of the country is not good. उदाहरन, वर्तमान में देश की आर्थिक दशा अच्छी नहीं है. इसके साथ इस वीडियो में बस इतना ही, thank you so much for watching my video.